चलिए इस खबर से ये साफ होता है कि माइक्रो मैक्स ने उभोकताओं की नब्ज शायद पकड़ ली है कम से कम ये उफलब्धी तो कुछ यही तस्थीर वयां करती है खर अब तस्थीर की बात याद आईए तो चलिए बात करते हैं फूजी फिल्म फाइन पिक स्थीट की खास्यति तो चलिए जानते हैं इस कैमरे के नफे और नुक्सान की बारे में मैं आपको एक कैमरे बारे में बताऊंगा जो हमने रिजेंटरी लॉंच किया है यह है S2500 यह बहुती कामपक्ट कैमरा है और हाइली फीचर है इसमें सारे भी फीचर समने लोड किये हैं यह है प्रेज्टी के इसे विप्रस्टी के बारे के पहले हम बात करेंगे इसके सीिजिटी के बारे में ये 12.2 मेगा पिक्सल की सीजिडी है ये वही बहुत ही हाई है लिजरिजन की इमेज आसको देती है उसके बाद हम बात करते हैं इसके optical zoom के बारे में यह optical zoom, 18x optical zoom, very high zoom एक छोड़े camera में हमने आपको दिया है इसके कोई भी object, distance object to arch near, 18x near करके आप photograph ले सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं इसके LCD की इसके LCD 7.62 cm की LCD है जिसमें आप immediate preview कर सकते हैं इसमें image के इसके बाद हम other features से में बात करते हैं इसमें हमने कुछ auto mode आपको दिये हैं preset mode जिसमें आपको picture खीचने में कोई भी problem, कोई भी तकलीप ना हो इसलिए हमने इसमें दिये हैं auto mode है, sr auto mode है and इसमें sp mode है और एक panorama mode है यह चार automatic mode हमने आपको दिये हैं और साथ में हमने कुछ आपको manual mode दिये हैं जिसमें आप camera को खुद program कर सकते हैं अपने photography को आप खुद control कर सकते हैं इसके बाद हम आपको function से बारें बात करेंगे flash के बारे में इसमें हमने एक inbuilt flash दिया है यह camera का flash है जो तीन तरह से चलता है यह camera जो camera कुछ sense करता है कि आपको flash की जोज़त है या नहीं अगर room में light sum है यह flash automatic fire करता है अगर room में light enough है तो यह flash fire नहीं करता इसके बाद हम बात करेंगे face detection के बारे में face detection अगर आपने किसी भी photo को आपने कीचा हाउ टू हम लोग किस तरह से इस face को ज्यादा ही ज्यादा अच्छी तरह से face को focus करें उसके लिए हमने एक feature दिया है यह feature है FD यह high suit mode है इसमें आप high continuous source ले सकते हैं high resolution में continuous source आपको मिलती है ISO एक ऐसा feature है यह बताता है कि आपके camera का जो sensor है किसना ज्यादा sensitive है light के लिए इस camera में साथ में एक memory slot है जिसमें आप external memory card भी डाल सकते हैं इस camera में एक panorama mode है जिस mode में इस camera में wide angle जो होती है 28 mm की wide angle दी है इस angle में आप पूरे angle में आप picture नहीं देख सकते हैं अगर आपको picture 180 degree में देखनी है तो panorama mode में आप अगर आप जाएं तो इसमें आपको तीन option मिलते हैं आपने तीन picture फूट किया और camera automatic उसको switch करके एक very wide image बनाती है जो कि सारे image जो है उसको capture करती है जिसे हम panorama बोलते है इसके लावा कुछ free items हम दे रहे हैं अभी promotional item एक है 4GB की memory card है साथ में एक camera के एक watch मिल रहा है आपको और साथ में मिल रहा है nickel metal halide charge batteries और एक charger इसके लावा ये camera आपको दो साल की वारिंपी देता है ये सारा कुछ के बाद और एक additional offer हमने recently चालू किया है ये है एक tripod ये tripod अभी offer special offer आपको मिलेगा camera के साथ में 15 July से लेके September 2010 इसकी MRP है 16,999 रुपे और इसके अलावा अभी हम special offer price आपको दे रहे हैं वो है 15,999 रुपे मुझे आसा है ये camera आपको बहुत पसंद आएगा इस cost में इस features में इस सारी accessories आपको बहुत ही suit करेंगे Thank you